हेलो एवरीवन, जैसा कि मैंने आप लोगों से बोला था कि जब भी कोई एग्जाम का नोटिफिकेशन आएगा सबसे पहले इन्फॉर्म करूंगा आपको और सारी बातें बताऊंगा। तो DU का नोटिफिकेशन आ गया है और नोटिफिकेशन आने के साथ एक बात और भी क्लियर हो गई है कि इस बार का सीयूसीईटी के थ्रू DU का एग्जाम नहीं होगा फॉर पीजी कोर्सेज। यूजी कोर्सेज अलग है, पीजी कोर्सेज अलग है, यूजी का क्राइटेरिया अलग है, पीजी का अलग है। तो अभी मैं बात कर रहा हूं पीजी कोर्सेज की। तो पीजी कोर्सेज के लिए DU ने अपना नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है और DU अपना सेपरेट एग्जाम ले रहा है। अब आगे चल के JNU, जामिया, BHU इनके भी हमें पता चलेगा कि सीयूसीईटी के थ्रू हो रहा है या इंडिविजुअल हो रहा है। एक कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको बताऊंगा, हो सकता है आपको बोर्ड पे कुछ क्लियर ना दिखे, तो आप लोग सबसे पहले ध्यान रखिएगा, जो मैं बोलता जा रहा हूं सुनते चलेगा। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा कि सबसे पहले आपको Delhi University ऑफ दिल्ली जाना है और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में आपको पीजी प्रोग्राम्स को देखना है। पीजी में बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, not only for MCA, not only for MSc, MA, MCom, हर तरह के प्रोग्राम्स हैं, एमएल, एमएलए वगैरह बहुत सारे प्रोग्राम हैं। आप जिस प्रोग्राम में जाना चाहते हैं उसकी ही इंफॉर्मेशन देखिए। तो सबसे पहले आपको करना यह होगा एडमिशन डॉट यूओडी मतलब university of Delhi dot A C dot in slash PG admission. जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि नोटिफिकेशन दिखेगा आपको। उसके लिए क्या करना होगा मैं आपको वन बाय वन गाइड करता हूं, ध्यान से सुनते चलिएगा। जब आप होम पेज से नीचे जाएंगे तो यहां पर देखिए आपको दिया है PG admission, list of program, eligibility, PG seat matrix, important point, FAQ, description. अब मेरी बात सुनिएगा ध्यान से, इसके पहले बढ़ूं कि हम जब मैं कोई भी चीज आपको बता रहा हूं उसके बाद भी मैं हर एक बच्चे से बोलता हूं कि ऑफिशियल वेबसाइट पे हर एक चीज को अच्छे से देखना और समझना चाहिए, उसके बाद ही आप आगे बढ़े। और दूसरा ऑफिशियल मतलब ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मैं भी बता रहा हूं उसके बाद भी, क्योंकि कई बार क्या होता है हम DU university लिखेंगे तो कई सारे टैब खुलेंगे, हो सकता है कि वो ऑफिशियल वेबसाइट नहीं हो, तो पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा और वन बाय वन आप एक एक करके देखिएगा। सबसे पहले देखिए क्या, अब आपका यूजी एडमिशन नहीं पीजी एडमिशन है, तो PG admission, list of programs मतलब कौन कौन से प्रोग्राम होंगे पीजी में, एलिजिबिलिटी क्या है पीजी की, हर एक प्रोग्राम की अलग अलग सीट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, और आपके जो मन में क्वेश्चन आते हैं वो आप देख सकते हैं। अब हम आते हैं लिस्ट ऑफ प्रोग्राम पे। तो जैसे ही मैं लिस्ट ऑफ प्रोग्राम पे जाता हूं तो देखिए लिस्ट ऑफ प्रोग्राम में थोड़ा सा देखिए कि M A Arabics, M A, M A English, इस तरह से आप चलते चलेंगे तो जो आपका क्राइटेरिया हो वो आप उस पर रुक जाएंगे। तो अभी जैसे मैं एमसीए के बारे में बताऊं तो आप देखेंगे मैथमेटिकल साइंस में एक डिपार्टमेंट में एमसीए लिखा हुआ है, ओनली एंट्रेंस बेस्ड, और MSc computer science merit and entrance based. इसका मतलब होता है कि ग्रेजुएशन की मेरिट बेस पर भी एमएससी कंप्यूटर साइंस में एडमिशन मिल सकता है, या जैसे मैथमेटिक्स एमएससी, एमए मैथमेटिक्स, ये भी मेरिट और एंट्रेंस बेस पे। पर एमसीए का ओनली एंट्रेंस बेस पे ही एडमिशन होता है। यानी जो बच्चे DU से यूजी कोर्सेज कर रहे होते हैं उनको कई बार इसका बेनिफिट मिलता है एंट्रेंस बेस पर या फिर मेरिट बेस पर, पर एमसीए में ऐसा नहीं है। तो आप जैसे ही एमसीए पे गए तो आपको एक इंफॉर्मेशन मिलती है। इसके बाद आपको करना यह है कि सेकंड उस पर जाना है एलिजिबिलिटी पे, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो जैसे आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे जाएंगे तो हर कोर्स की अलग-अलग एलिजिबिलिटी है। तो आपको सबसे पहले देखना है कि अगर आप मान लीजिए एमसीए कोर्स की बात करें तो क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं वो आप समझ लीजिए। प्रोग्राम 44 एमसीए, यानी सबसे पहले याद रखिएगा ये 44 प्रोग्राम में मिलेगा आपको, 44 प्रोग्राम एमसीए में। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एनी बैचलर डिग्री, एनी मतलब होता है एनी, इसमें कोई कंडीशन नहीं है कि बीए, बीकॉम, बीबीए, ऐसा कुछ नहीं है। एनी, एनी मतलब एनी, जैसे NIMCET में होता है उसमें थोड़ा दिक्कत होता है, ये सबसे अच्छा है। पर क्या होना चाहिए वो सुनिए, any bachelor degree from the University of Delhi और any other university whose examination recognised by equivalent to that University of Delhi, जिनको इसी लेवल पे हो, विथ एटलीस्ट, देखिए क्या लिखा है, with at least one paper in mathematics science, mathematics, computer science, statistics, operational research under annual mode, at least two paper in mathematical science, mathematics, computer science, statistics, operational research in semester mode. क्या होता है जब हम एनुअल मोड की बात करते हैं तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एनुअल मोड मतलब वन ईयर में एक बार होता है और सेमेस्टर क्योंकि दो बार में होता है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि ये इनका क्राइटेरिया है, इसमें कोई ना कोई आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, चाहे आप किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट है। फिर बात आती है परसेंटेज के टर्म में, तो 60% मार्क्स इन एग्रीगेट बोला है और इक्विवेलेंट टू सीजीपीए, यानी या तो 60% होना चाहिए या उसके इक्विवेलेंट होना चाहिए। फिर बात करते हैं हम इंफॉर्मेशन बुलेटिन के साथ साथ मैं आपको बताता हूं एक सीट मैट्रिक्स का भी एक पॉइंट है। और देखिए जैसे ही हम जाएंगे सीट मैट्रिक्स पे तो यहां पर आपको दिखेगा कि सीट मैट्रिक्स में मैथमेटिकल साइंस में जाइएगा तो आपको ये दिखेगा कि किस डिपार्टमेंट में कितनी, जैसे मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन में टोटल नंबर ऑफ सीट 58 है, फिर उसमें रिजर्व और अनरिजर्व कैटेगरीज क्लियरली दी हुई हैं, राइट। तो इस तरह से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात आती है। अब आते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न, यानी एग्जामिनेशन का पैटर्न किस तरह से होगा। तो एग्जामिनेशन पैटर्न के साथ साथ मैं एक चीज बोलूंगा, जैसे इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, इसको एक बार अच्छे से देखिएगा, बहुत अच्छे से रीड करिएगा, फिर फॉर्म भरिए। तो एग्जाम, एग्जाम पैटर्न पे बात करते हैं हम। तो एग्जाम पैटर्न जो है, अच्छा एग्जाम सिटी और एग्जाम पैटर्न दोनों बताता हूं मैं आपको। टोटल नंबर ऑफ जो सेंटर्स हैं वो 28 हैं, जैसे अहमदाबाद, अमृतसर, बैंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, ये 28 सेंटर्स हैं जो उन्होंने इसकी लिस्ट डिक्लेयर की हुई है। इस तरह से इन 28 सेंटर्स पे आप दे सकते हैं पेपर जाके। इसके अलावा एग्जाम पैटर्न क्या होगा बताया हुआ है, मोड ऑफ एग्जामिनेशन सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ड्यूरेशन 2 आवर का होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन फिफ्टी ऑब्लिक हंड्रेड, जैसे एमसीए में हम बात करें तो 50।
Marks for per question 4 and negative marking minus one. English only language course may have exception. Medium of papers ये हो गया, तो एक्सेप्शंस को छोड़ दें। तो इस तरह से मैंने आपको एक बेसिक इंफॉर्मेशन दी है। इस बेसिक इंफॉर्मेशन का मतलब होता है कि आप सबसे पहले DU की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, इंफॉर्मेशन बुलेटिन को डाउनलोड करिए, ध्यान से पढ़िए, समझिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आते हैं, फॉर्म फिल करिए। और फॉर्म फिलिंग के लिए अभी कोई एग्जामिनेशन डेट नहीं है, फॉर्म फिलिंग की आपको डेट, Registration Open हो गए हैं, फॉर्म एग्जाम कब होगा उसके लिए अभी टाइम है एग्जाम पर, क्योंकि फॉर्म तो जो Registration Open होंगे वो होंगे रजिस्ट्रेशन एंड पेमेंट 6 अप्रैल से स्टार्ट होंगे, मतलब, और 15 मई तक एंड डेट है। इसका मतलब कि exam date भले ही नहीं दिए, देखो लिखा हुआ declaration of admission list, admission and fee to be announced later, मतलब अभी पता चलेगा। पर क्योंकि एग्जाम फॉर्म 15 मई तक भरे जाएंगे, इसका मतलब एक बात पक्की है कि 15 मई के पहले तो हो नहीं सकता, 15 मई के बाद स्क्रूटनी होगी, फॉर्म देखे जाएंगे, एडमिट कार्ड रिलीज होंगे, यानी जून मिड या जून एंड में होगा, जैसे कि हम अभी देख रहे हैं, तो यानी NIMCET की डेट के आसपास ही होगा। चिंता मत करिए, NIMCET की डेट और इसकी डेट कॉमन नहीं होगी, पर जून के मोस्ट प्रोबेबल एक्सपेक्टेड चांस है जून या जुलाई के। अब आपको इसकी पढ़ाई करनी है। अब आपको सबसे बड़ा टेंशन होगा कि सर इसका जो अलग सिलेबस है उसका क्या करें। मैं आप सबको एक बात बोलूंगा, अलग सिलेबस है इसका क्या करें वो तो नहीं पता मुझे, पर जो NIMCET से कॉमन सिलेबस है सबसे पहले उसकी चिंता कर ली जाए। लास्ट ईयर इम्पीटस से बहुत सारे बच्चे DU में गए और वो सब बच्चों ने, मैंने एक ही बात बोली थी, पहले NIMCET के सिलेबस को काम करो, फिर टाइम हो तो एक्स्ट्रा सिलेबस पढ़ना। कई बच्चों ने बिल्कुल नहीं करा तो भी क्वालिफाई कर रहे हैं, करके अपने DU में पढ़ाई कर रहे हैं। मैं आप सबको भी बोलूंगा, आपकी कई बार चिंता उस बात पे होती है जो आप कर नहीं सकते या कर सकते हैं तो टाइम लगेगा, पर जो करा जा सकता है इजीली उस पर फोकस कम होता है। तो बिल्कुल ध्यान रखिए, इस बात की मिस्टेक ना करें, अपनी फोकस होकर पढ़ाई करें। एक्स्ट्रा सिलेबस भी अकॉर्डिंग टू टाइम कितना डिफरेंस आता है, क्योंकि टाइम मिलेगा आपको NIMCET के बाद भी, उस अकॉर्डिंग बीच में पढ़ लेंगे, या जब भी exam date होगा उसके हिसाब से मैं बताऊंगा। आपके कुछ मॉक पेपर भी लूंगा DU के, तो आप बिल्कुल परेशान ना हो। तो मेरे आज का सेशन जो था वो DU को लेके था, तो आप लोग एक बार फिर से बोलूंगा, DU की exam date रिलीज हो गई है, एग्जाम नहीं रजिस्ट्रेशन डेट 6 अप्रैल से 15 मई तक। एक बार पूरा इंफॉर्मेशन बुलेटिन, पूरी वेबसाइट को अच्छे से समझने के बाद, क्योंकि आपके पास 15 मई तक का टाइम है, सफिशिएंट टाइम है, आराम से फॉर्म फिल करिए। एग्जाम सेंटर दिए हुए हैं, आप अपने हिसाब से जो आपको कन्वीनियंट हो वो एग्जाम सेंटर लीजिए, फॉर्म में कोई मिस्टेक मत करिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्राइटेरिया को अच्छे से समझिएगा। चलिए, thank you and all the best.